नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं signingoffwto Anubhav Mishra के साथ। आज का जो टॉपिक है वो टॉपिक है आपका what is WTO। WTO क्या है? डब्ल्यूटीओ मतलब होता है आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। मैं इतना ही नहीं बताऊंगा, इसको पूरा डिटेल में बताने वाला हूं। क्योंकि हाल ही में आपका जेनेवा के अंदर, जो कि स्विट्जरलैंड में है जेनेवा, वहां पे इसकी 12वीं बैठक हुई है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है भारत देश के लिए, क्योंकि इस मीटिंग का जो ये मीटिंग हुआ था, 12वां मीटिंग आपका डब्ल्यूटीओ का जेनेवा में, ये नॉन मीनिंगफुल हुआ था। मतलब बैठक जो हुई थी इसका मतलब निकला ही नहीं था, अर्थहीन निकला था इसका मीटिंग का कोई भी अर्थ नहीं निकला। लेकिन भारत की मध्यस्थता के कारण उसकी एक मीनिंगफुल मीटिंग सक्सेसफुल गई और यही मैं आज चर्चा करने वाला हूं इस पूरे सेशन में। आप नए हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप पुराने हैं तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए, ताकि आप इस वीडियो को देख करके कुछ इतना सा भी नॉलेज ले रहे हैं वो दूसरों को भी मिल सके। चलिए अब स्टार्ट करते हैं, क्या है एक्चुअली में डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी हाल ही में जेनेवा के अंदर बैठक हुई है, जो कि स्विट्जरलैंड के अंदर है, और इसकी 12वीं बैठक हुई है इस बार। और चलिए अब बात करते हैं ये सारे चर्चा के लिए। हाल ही में जब डब्ल्यूटीओ की बैठक हुई तो इसमें भारत देश का बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण योगदान रहा, क्योंकि जैसा कि मैंने अभी कहा कि ये मीटिंग 12वां मीटिंग हुई थी आपका, ये अर्थहीन मीटिंग निकली, लेकिन भारत के एक मिनिस्टर के द्वारा, जो कि यूनियन मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स, जो कि आपका पीयूष गोयल जी हैं, इनके द्वारा इस मीटिंग को अर्थहीन मीटिंग से अर्थ के रूप में एक सक्सेसफुल मीटिंग या समिट कराया गया। क्या है वो सारी बातें इस सेशन में जानते हैं। तो हाल ही में जो हुआ है ये बाली बैठक, जो कि लास्ट आपका इस डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का बाली बैठक हुई थी, लास्ट बैठक जो कि आपका 2013 में हुआ था। बाली बैठक के बाद अब जाके 2013 के बाद 2022 में जाकर के इसकी कोई एक सक्सेसफुल मीटिंग हुई है, वरना मीटिंग तो होती थी, ये हर दो साल में मीटिंग अपना समिट बुलाते हैं, बैठक बुलाते हैं, लेकिन 2013 से 21 के बीच में मीटिंग हुई लेकिन कोई भी सक्सेसफुल नहीं रही।
इसीलिए भारत का इसमें बहुत बड़ा योगदान रहा। और भारत के द्वारा जितने भी आपके बात रखी गई वो सारे के सारे देशों ने स्वीकार किया। अब देखिए, अब बात करते हैं कि डब्ल्यूटीओ में कितने देश हैं। डब्ल्यूटीओ में आपका टोटल एक देश हैं। इसमें से एक सौ चौसठ डब्ल्यूटीओ जो है वो क्या है, एक यूएनओ है। यूएनओ किस प्रकार से काम करता है, उसमें बहुमत कितनी है, जिसकी ज्यादा बहुमत होगी उसका ही बात माना जाएगा यूएनओ में। लेकिन डब्ल्यूटीओ इस प्रकार का नहीं है। डब्ल्यूटीओ में जब तक हर एक मेंबर का अपना समर्थक नहीं होगा कि मैं समर्थन करता हूं इस कानून या नियम का, जब तक वो नियम या कानून नहीं बनेगा। ये है आपका डब्ल्यूटीओ, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। मान लीजिए, एक एग्जांपल देता हूं, मान लीजिए कि चाइना के द्वारा, मान लीजिए चाइना के द्वारा इस पेन को बनाया जा रहा है बीस रुपए में, टोटल कॉस्ट आता है आपका बीस रुपए में, और वो भारत के मार्केट को खराब करने के लिए इसको यहाँ बेचता है पांच रुपए में, ताकि भारत का मार्केट खराब हो जाए। या फिर ऐसे समझिए, मान लीजिए कि ये जो शर्ट है, ये शर्ट आपका वहां बना चाइना में, और ये इतना खराब माल है और खराब माल भारत में बेच दिया और अच्छा माल आपका सप्लाई कर दिया अन्य देश में, तो इस प्रकार से क्या होगा, भारत का जो मार्केट है वो तो खराब हो जाएगा अल्टीमेटली, क्योंकि सामान जो प्रोडक्ट है कंज्यूमर को तो खराब मिलेगा। तो इस सब के बचाव के लिए डब्ल्यूटीओ काम करता है कि ऐसा कोई देश कर ना सके, इससे बचाव कैसे किया जा सके, इसलिए डब्ल्यूटीओ का काम यहाँ पे निकल के आता है। इस प्रकार की जितनी भी घटनाएं होती है इसको कंट्रोल करने के लिए डब्ल्यूटीओ काम करती है। और हाल ही में इसकी बैठक जिनेवा के अंदर हुई है, जो कि स्विट्जरलैंड के अंदर पड़ता है आपका। डब्ल्यूटीओ का स्थापना कब हुई इसके बारे में जानते हैं थोड़ा बहुत। जब आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और वर्ल्ड बैंक डब्ल्यूबी का स्थापना हो रहा था, उसी समय डब्ल्यूटीओ का स्थापना हो गया था। मतलब आईएमएफ और डब्ल्यू जो वर्ल्ड बैंक है आपका, वो काम करती है दुनिया के देशों को लोन प्रोवाइड करने के लिए, लेकिन डब्ल्यूटीओ जो काम करती है वो आपका काम करती है व्यापार के के लिए, व्यापार के लिए काम करती है कि व्यापार किस मध्यस्थता से होगी, किस प्रकार से होगी, किसके बीच में होगी। हालांकि इसमें एक सौ चौंसठ देश है, ये आपको पता ही है। और जब डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूटीओ जो है वो डब्ल्यूटीओ के रूप में स्थापना नहीं हुई थी 1945 के करीब, जब वर्ल्ड बैंक या फिर आईएमएफ का स्थापना हुई थी। ये आपका हुआ था गेट, जी ए टी टी, जिसका तात्पर्य है जनरल ऑन ट्रेड और ट्रेड एंड टैरिफ। इसकी स्थापना इस नाम से हुई थी, डब्ल्यूटीओ की स्थापना जी ए टी टी गेट के नाम से हुई थी, general on trade and tariff के नाम से हुई थी। लेकिन बाद में जाके उन्नीस सौ पंचानवे में, इन 1995 GATT converted into the name WTO, World Trade Organization. और हर, हर दो साल में इसकी बैठक होती है। और इस बार की जो बैठक थी 2022 में, ये बैठक 12वीं बैठक थी और आपकी, और ये आपका था मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, मतलब जितने भी देश हैं उनके मिनिस्टर आके बैठेंगे। कौन से मिनिस्टर? तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के जितने भी देश हैं उन सब देश के मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के जो मिनिस्टर हैं वो आपके यहाँ पे आके सम्मेलन में भाग लेते हैं बैठक में। इसलिए इस बार की बैठक जो रही वो मिनिस्टर, मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस के नाम से जाना गया। और मैं बता दूं इसकी जो हेड है नगो, नगोजी ओकोंजो, नगोजी अकोंजो इनकी हेड है, डब्ल्यूटीओ की हेड है। और इन्होंने बाकायदा ये कहा कि भारत के वजह से, भारत किसके वजह से, भारत के जो आपके यूनियन मिनिस्टर ऑफ कॉमर्स हैं जो कि पीयूष गोयल जी हैं, उनको धन्यवाद दिया, कॉन्ग्रेचुलेसन कहा कि आपके वजह से ये मीटिंग सक्सेसफुल रही और मैं आपको बधाई देती हूँ कि आप इस मीटिंग को सक्सेसफुल करा। चलिए अब जानते हैं कि एक्चुअली में भारत ने क्या किया डब्ल्यूटीओ के अंदर, जो कि भारत देश की इतनी प्रशंसा हो रही है, खास करके पीयूष गोयल की। चलिए अब जानते हैं। जैसा कि मैंने अभी कहा जस्ट कि वहां पे जो मीटिंग थी वो अर्थहीन निकल रही थी, लेकिन पीयूष गोयल के द्वारा कुछ तथ्य रखे गए और उस तथ्य को एक सौ चौंसठ देश ने सहमति रूप से अपना ली। इसलिए आपका ये तीन बड़े मुद्दे हैं, वो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है ये तीन बड़े मुद्दे, क्योंकि हाल ही में मैंने क्वाड सेशन की भी एक वीडियो बनाई है जो कि इससे ही रिलेटेड है। अभी मैं उस पे पहुंचता हूं। मैंने कहा कि तीन बड़े मुद्दों उन्होंने वहां पे उठाए और एक देश ने मान ली, और उसकी वजह से जो आपकी वहां की हेड थी उन्होंने उनको कॉन्ग्रेचुलेट किया और उनको शाबाशी दी। अब चलिए जानते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि स्ट्रक्चर ऑफ डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूटीओ का स्ट्रक्चर क्या होता है आप देखिए वीडियो में। जो आपका डब्ल्यूटीओ का स्ट्रक्चर होता है वो होता है, पहला होता है ministry of commerce, ministry of conference, ministry of conference होता है। उसके जस्ट नीचे आपका होता है जनरल काउंसिल। जनरल काउंसिल का आपका तीन भाग हो जाता है, good council, goods council, services council, और तीसरा हो जाता है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी काउंसिल।